हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल gaur classes पर। तो बच्चों आज की जो क्लास है उसमें हम Integration By Parts का ही एक और पार्ट करने वाले हैं। Integration By Parts हमने ऑलरेडी पिछले वीडियो में करा था। आज हम बात करने वाले हैं यहाँ पर एक स्पेशल फॉर्म की जो Integration By Parts से बनती है और उससे क्वेश्चन जो आपके वो डायरेक्टली सॉल्व हो जाते हैं कुछ स्पेशल केसेस में। तो वो स्पेशल केसेस क्या हैं और क्या-क्या उसमें आपको समझना है वो सारी चीज़ें हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं बता दूं कि जो Applied Mathematics का class 12th का Applied Mathematics का जो कोर्स है, चाहे वो M L Aggarwal से हो या फिर C B S E handbook से हो, उसका complete solution in P D F format Gaur Classes की ऐप है उसके ऊपर अवेलेबल है। तो वो ऐप कहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं उसके लिए आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दिया हुआ है जहाँ पर जाके अगर आप एंड्रॉयड हैं तो android app भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, iOS user हैं तो आप iOS app download कर सकते हैं और उसके बाद उसमें जो पीडीएफ कोर्सेज हैं वो आप वहाँ से परचेज़ कर सकते हैं ताकि आपकी जो सेल्फ स्टडी है जहाँ पर आपको पीडीएफ कोर्सेज़ की नीड होती है वहाँ पर आप उसको वहाँ से परचेज़ करके अपनी जो प्रिपरेशन है, सेल्फ स्टडी है, उसको आगे कंटिन्यू कर सकें। तो हम जो अगर एक्सरसाइज की बात करें तो जो स्पेशल फॉर्म है, ये स्पेशल फॉर्म यहाँ पर क्या है, ये स्पेशल फॉर्म की बात जो कर रहा है ये कहता है कि अगर आपके पास कोई फंक्शन है एफ एक्स, ठीक है, अगर कोई फंक्शन हमारे पास एफ एक्स है और इसका डेरिवेटिव साथ में आपको यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है, जो फंक्शन है उस उसी फंक्शन का डेरिवेटिव आपको साथ में दिया हुआ है, इनटू में e की पावर x भी होना चाहिए। इसका अगर आपको इंटीग्रेशन करना है तो ये कह रहा है कि भाई इसका आंसर हो जाएगा एफ एक्स इंटू में e की पावर x, यानी जो फंक्शन यहाँ पर दिया हुआ है जिसका डेरिवेटिव इन्वॉल्व होगा, ठीक है, उस वो फंक्शन आपको लेना है यहाँ पर और e की पावर x, ये आपका आंसर होगा। अब कहोगे सर ये आंसर आ कैसे गया, तो इसको हम प्रूफ करते हैं कि भाई ये आंसर कैसे आया। अब यहाँ पर देखिए इसमें जो हमारे पास टर्म है इसको हम दो पार्ट्स में तोड़ देते हैं। तो इंटीग्रल हमारा यहाँ पर क्या बन गया, ये आ गया एफ एक्स ई की पावर एक्स प्लस में एफ डैश एक्स ई की पावर एक्स, ये क्वेश्चन बन गया। अब इसमें हम क्या करते हैं, यहाँ पर ये जो फर्स्ट वाला फंक्शन है एफ एक्स, इसको हम फर्स्ट फंक्शन ट्रीट कर लेते हैं, इसको सेकंड फंक्शन ट्रीट करके जो Integration By Parts method है वो यूज़ करते हैं। तो उस मेथड के अकॉर्डिंग जो पहले वाला फंक्शन होता है उसको हम एज इट इज़ लिखते हैं, दूसरे वाले का हम इंटीग्रेशन करते हैं तो इसका इंटीग्रेशन सेम ही रहेगा, फिर माइनस साइन करते हैं और पहले वाले का हम डेरिवेटिव करते हैं और दूसरे वाले का हम इंटीग्रेशन कर देते हैं और फिर ये जो भी टर्म आती है उसका पूरा का पूरा इंटीग्रेशन कर देते हैं। यही मेथड होता था By Parts में। अब ये हमने इसको इंटीग्रेट, इंटीग्रेट किया है, प्लस में ये आगे आपको दिया हुआ है, ठीक है, प्लस में ये आपको दिया हुआ है। अब ये वाली वैल्यू और ये वाली वैल्यू दोनों, दोनों वैल्यू देखो बिल्कुल सेम आ रही है। ये एफ डैश एक्स ई की पावर एक्स, ये भी एफ डैश एक्स ई की पावर एक्स है, तो ये आपस में हो जाएगा कैंसिल। आपके पास क्या बचा, आपके पास बचा एफ एक्स ई की पावर x प्लस में प्लस में यहाँ पर जो c आएगा इंटीग्रेशन करने के बाद प्लस में c, तो यही हमारा आंसर यहाँ पर आ रहा है। तो यानी अगर कहीं क्वेश्चन में ऐसे आता है कि आपके पास जो भी फंक्शन यहाँ पर दिया हुआ है उसका डेरिवेटिव साथ में इन्वॉल्व है और e की पावर x भी साथ में होना चाहिए, तो आप डायरेक्टली अपना आंसर ये दे सकते हैं। अब क्वेश्चन हम कर लेते हैं एक्सरसाइज के ताकि आपको और क्लियर हो जाए। जो पहला क्वेश्चन है देखिए यहाँ पर कहता है कि e की पावर x मल्टीप्लाई में है, तो अब यहाँ देखो log x है, log x का डेरिवेटिव क्या होता है वन बाई एक्स, तो वो आपको यहाँ पर दिया हुआ है। तो log x का जब डेरिवेटिव वन बाई एक्स आपको साथ में दिया हुआ है तो जो इसका, इसका आंसर है, इसका आंसर क्या बन जाएगा, e की पावर x इंटू में log x प्लस में c। ऐसे यहाँ पर देखो ये x स्क्वायर है, x स्क्वायर का डेरिवेटिव आपको दिया हुआ है टू एक्स, तो इसका डेरिवेटिव दिया हुआ है तो आंसर क्या बनेगा, e की पावर x इंटू में एक्स स्क्वायर प्लस में c। सेम यहाँ पर x है, x का डेरिवेटिव आपको वन दिया हुआ है, इसका आंसर बन गया आपके पास x इंटू में e की पावर x प्लस में c। e की पावर x पहले लिख लो या बाद में लिख लो, उससे कोई तो कुछ फर्क पड़ना नहीं। यहाँ पर जो वन बाई एक्स है, वन बाई एक्स का डेरिवेटिव होता है minus one upon x square, तो इसका डेरिवेटिव दिया हुआ है तो ये आंसर में आ गया, यानी तो वन बाई एक्स इंटू में e की पावर x प्लस में c। अब यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पर ऐसा कोई सीन नहीं है, यहाँ पर e की पावर x भी नहीं है, तो इसको आप किस तरह से कर सकते हैं, इसको आप वन को अलग कर सकते हो, log x को अलग कर सकते हो और इंटीग्रेटिंग बाय पार्ट्स वाला जो तरीका है उससे भी कर सकते हो। लेकिन यहाँ पर अगर हम इस वाले मेथड की बात करें, इस वाले मेथड से ये तब बन सकता है जब हम log x को t पुट कर लें। तो log x को आपने t पुट किया, log x का डेरिवेटिव करेंगे तो वो आ जाएगा one by x d x equals to d t, और इसको आप इधर लेके जाएंगे तो डी एक्स की वैल्यू बन गई x इंटू में डी टी। अब यहाँ पर जो x आ रहा है उस x की वैल्यू की आपको ज़रूरत पड़ेगी, वो x की वैल्यू आप यहाँ से निकालेंगे जो आपने पुट किया था। अगर मैं log को इस साइड लेकर आऊँगा तो log इस साइड आने पर ये e की पावर में कन्वर्ट हो जाता है और जो भी टर्म यहाँ पर होती है ये इसकी e की पावर में चली जाती है। तो x की वैल्यू e की पावर t है, उसको हमने यहाँ पर पुट कर दिया, तो ये बन गया e की पावर t इंटू में dt। तो ये जो इंटीग्रेशन है हमारे पास, ये क्या बना, इंटीग्रेशन बन गया हमारे पास वन प्लस में log x को हमने क्या पुट किया था, t पुट किया था, और जो dx की वैल्यू है वो क्या आई है हमारे पास, e की पावर t इंटू में dt। अब देखो ये वाला क्वेश्चन और ये वाला क्वेश्चन दोनों सेम ही तो बन गए, बस फ़र्क क्या है, यहाँ पर x है यहाँ पर t है। तो t का डेरिवेटिव होता है वन, अब t का डेरिवेटिव वन है तो हमारा आंसर क्या बन गया, t इंटू में e की पावर t प्लस में c। अब आपको बस t की जगह क्या करना है, ये वैल्यू पुट कर देनी है। t की जगह आ जाएगा log x और e की पावर t की जगह आ जाएगा x प्लस में c, ये आपका फाइनल आंसर बन जाएगा। उसके बाद अगर नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर फोर्थ, यहाँ पर ये कहता है कि ये आपको इसका इंटीग्रल करने पर ये आएगा, तो यहाँ पर ये जो एफ एक्स आ रहा है ये क्या है, तो इसको इंटीग्रेट करने के लिए क्या करें, यहाँ पर इन दोनों टर्म्स को आप सेपरेट कर लो। इसको आप ऐसे लिख लो x upon x square minus one upon x square.
अब यहाँ से x से x कैंसिल हो जाएगा तो ये बनेगा one upon x minus one upon x square. अब यहाँ पर जो स्पेशल फॉर्म की हमारी प्रॉपर्टी चल रही है वो प्रॉपर्टी यहाँ पर बन गई, क्योंकि वन बाई एक्स का हम डेरिवेटिव करेंगे तो minus one by x square होता है, तो यानी इसका डेरिवेटिव ये आपको दिया हुआ है, तो आंसर क्या बना वन अपॉन में एक्स इंटू में ई की पावर एक्स प्लस में सी। अब इस आंसर को आप कंपेयर करो जो आपको इक्वल्स टू में ये दिया हुआ है, तो यहाँ पर देखो वन बाई एक्स इंटू में ई की पावर एक्स है, यहाँ पर एफ एक्स इंटू में ई की पावर एक्स है, तो इन दोनों साइड्स को अगर हम कंपेयर करेंगे तो एफ एक्स की वैल्यू आपको मिल जाएगी, एफ एक्स की वैल्यू मिल जाएगी वन अपॉन में एक्स। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में भी लगभग लगभग सेम टाइप से क्वेश्चन है, बस फ़र्क क्या है यहाँ पर एक्स नहीं दिया हुआ, ई की पावर टू एक्स दिया हुआ है। तो इसको हम टू एक्स को टी पुट कर लेंगे और उसको टी पुट करने से पहले इसको हम यहाँ पर खोल भी देते हैं, इसको अलग अलग कर देते हैं। टू एक्स अपॉन में four x square minus one upon में फोर एक्स स्क्वायर। यहाँ से इसको हम कैंसिल करेंगे, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, एक एक्स से एक्स कैंसिल हो जाएगा, तो ये बनेगा वन अपॉन में टू एक्स और ये आ जाएगा वन टू एक्स का होल स्क्वायर। अभी जहाँ जहाँ ये टू एक्स आ रहा है ना, ये सबको ख़त्म कर दो और टू एक्स को पुट कर दो आप टी, ई नहीं पुट करना, खाली टू एक्स को टी पुट करना है। तो इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो ये आ जाएगा डी एक्स, डेरिवेटिव करेंगे तो, तो डी एक्स की वैल्यू बन जाएगी डी टी अपॉन में टू। तो यहाँ से अब जो क्वेश्चन क्या बना आपका, ये बन गया one upon t minus one upon t square और ई की पावर ये बन गया टी, डी एक्स की बनेगा, डी एक्स की जगह बनेगा डी टी अपॉन में टू, जो अपॉन में टू आ रहा है, जो कांस्टेंट आ रहा है, इसको आप बाहर लिख सकते हो यहाँ पर वन अपॉन टू। अब ये क्वेश्चन में इसका डेरिवेटिव आपको ये मिल गया, अब इसका डेरिवेटिव ये मिल गया तो हमारा आंसर बन गया क्या, वन अपॉन में टू, वन अपॉन में टी इंटू में ई की पावर टी प्लस में सी। यहाँ पर हम टी की जगह वैल्यू पुट कर देते हैं तो ये बन जाएगा वन अपॉन में टू ई की power two x divided by two x और ये टू से टू मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ये आंसर आ जाएगा ई की पावर टू एक्स अपॉन में फोर एक्स प्लस में सी। ये हमारा इसका आंसर आ गया। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स की हम बात करें तो सिक्स क्वेश्चन में क्या कहता है, यहाँ पर इसको इंटीग्रेट करना है। अब ये जो क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो फर्स्ट पार्ट है, सेकंड पार्ट है या जो सेवन्थ का जो फर्स्ट पार्ट है, वो बिल्कुल सेम तरीके से आपको करना है। यहाँ पर आपके पास जो x प्लस वन दिया हुआ है तो डिनोमिनेटर को ध्यान रखो, डिनोमिनेटर के हिसाब से फंक्शन को चेंज करो। अब डिनोमिनेटर में यहाँ पर x प्लस वन है तो ऊपर भी क्या करो आप x प्लस वन लेकर आओ। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर x प्लस वन किया हमने। अब ये प्लस वन हमने अपनी तरफ से किया है तो इसको बैलेंस करने के लिए माइनस वन भी कर दो and divided by x plus one का होल स्क्वायर इंटू में ई की पावर x है, इसको तो साथ में आपको रखना ही है। अब यहाँ पर जो दो टर्म बनी है आपके पास, एक x प्लस वन है, इसको आप अलग कर दो और दूसरी टर्म आ गई वन अपॉन में एक्स प्लस वन, इसको भी आप यहाँ से अलग कर दो, ई की पावर एक्स डी एक्स। अब यहाँ से एक ही कैंसिल हो गया, एक रह गया आपके पास वन अपॉन में x plus one minus one upon x plus one का होल स्क्वायर। अब यहाँ पर ये आते ही आपका क्वेश्चन सॉल्व हो गया। कैसे सॉल्व हो गया भाई? ये वाला फंक्शन है, इसका डेरिवेटिव आपको ये मिल तो गया ना। अब वन अपॉन में एक्स प्लस वन का आप डेरिवेटिव करोगे तो माइनस वन अपॉन में एक्स प्लस वन का स्क्वायर होता है। तो जब डेरिवेटिव मिल गया तो स्पेशल फॉर्म हमारी लग गई, स्पेशल फॉर्म लग गई तो हमारा आंसर क्या बन गया, one upon x plus one into में ई की पावर एक्स प्लस में सी। ये आपका आंसर आ गया क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो फर्स्ट पार्ट है। ऐसे ही जो सेकंड पार्ट है वो भी आपको देखो ऐसे ही करना है। यहाँ पर x माइनस वन है, नीचे x प्लस वन है, तो नीचे वाले फंक्शन को फॉलो करना है आपको। नीचे x प्लस वन है तो ऊपर भी x प्लस वन होना चाहिए। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, ऊपर हमने यहाँ पर प्लस वन कर दिया। अब यहाँ पर है क्या, माइनस वन है, तो यानी इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ ना, x plus one minus two. इसको अगर आप सॉल्व करोगे तो रहेगा तो x माइनस वन ही, ठीक है, divided by x plus one का क्यूब। अब यहाँ पर फिर आप इसको अलग अलग करो, x प्लस वन अपॉन में x प्लस वन का क्यूब माइनस टू अपॉन में x प्लस वन का क्यूब। अब यहाँ से अगर आप इसको कैंसिल करोगे तो आएगा वन अपॉन में x प्लस वन का whole square minus two upon में x प्लस वन का होल क्यूब। अगर आप इसका डेरिवेटिव निकाल के देखोगे तो इसका डेरिवेटिव एग्जैक्ट ये आएगा, तो इसका डेरिवेटिव एग्जैक्ट ये आ गया, तुम्हारा आंसर बन गया। ई की पावर x कहाँ गया, उसको छोड़ना नहीं है, उसको भी लिखना है साथ में। तो हमारा आंसर क्या बन गया, वन अपॉन में x प्लस वन का होल स्क्वायर इंटू में ई की पावर x प्लस में सी, ये आपका आंसर बन गया। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन पे चलते हैं। तो सेवन का जो फर्स्ट पार्ट है वो तो आपको ऐसे ही करना है, वो खुद ट्राई आप करेंगे। मैं सेकंड पार्ट इसका बता रहा हूँ। सेकंड पार्ट में यहाँ पर देखो e की पावर आपको यहाँ टू एक्स दी हुई है, तो e की पावर टू एक्स दी हुई है तो पहले आप इसी को ख़त्म कर लो, पुट कर लो टू एक्स को टी, तो two d x equals to d t, तो डी एक्स की वैल्यू बन जाएगी डी टी अपॉन में टू। तो हमारा क्वेश्चन क्या बनेगा, x और e की पावर आ जाएगी आपके पास two t, two two x, two x की जगह आ गया टी, नीचे आ गया वन प्लस टी का होल स्क्वायर और डी एक्स की वैल्यू बनेगी डी टी अपॉन में टू। अब यहाँ पर ये जो x आ रहा है, इस x को भी आपको t में लाना पड़ेगा, जब तक ये t में नहीं आएगा तब तक आप सॉल्व कर नहीं सकते। तो x की वैल्यू आप यहाँ से बनाओगे तो t अपॉन में टू बन जाएगी, तो x की जगह हमने पुट कर दिया t अपॉन में टू।
ठीक है, ई की पावर टी, ये वाला टू एक यहाँ पर है ही आपके पास, इसको हमने बाहर लिख लिया, और इन टू में क्या बन गया, ये वन अपॉन में वन प्लस टी का होल स्क्वायर ई की पावर टी डी टी। अब इस टू को भी आप बाहर निकाल दो, ये बन गया वन बाय फोर, ऊपर बन गया आपके पास टी अपॉन में वन प्लस टी का होल स्क्वायर। अब जो पीछे हमने क्वेश्चन करा था ये लगभग उसी क्वेश्चन की तरह ही बन गया ना। टी की जगह आपको क्या कर, क्या लिख देना है, टी की जगह आप लिख देना है वन प्लस में टी माइनस वन। अब यहाँ पर आप इन दोनों को टर्म को सेपरेट करेंगे तो सेपरेट करने पर बनेगा वन प्लस टी अपॉन में वन प्लस टी का whole square minus one upon one plus T का होल स्क्वायर ई टी की पावर टी, और बाहर आपके पास वन बाय फोर है तो उसको तो साथ में रखना है। अब आप इसको जब इन दोनों को कैंसिल करोगे तो आपके पास क्या बना, वन अपॉन में वन प्लस टी और ये आ गया वन प्लस में टी का होल स्क्वायर। अब इस फंक्शन का डेरिवेटिव करेंगे तो ये आएगा, तो इसका डेरिवेटिव अगर ये आपको पास मिल गया तो स्पेशल फॉर्म बन गई। तो स्पेशल फॉर्म के हिसाब से हमारा आंसर बना वन अपॉन में वन प्लस टी इंटू में ई की पावर टी प्लस में सी। अब टी हमने क्या पुट किया था, टी हमने पुट किया था टू एक्स, तो यहाँ पर आप टू एक्स डाल दो तो यह आ जाएगा ई की पावर टू एक्स और नीचे आ गया वन प्लस में टू एक्स प्लस में सी। तो ये आपका आंसर बनेगा ई की पावर टू एक्स इंटू में फोर इंटू में one plus two x plus में सी। तो इस तरह से ये जो एक्सरसाइज है हमारी सिक्स पॉइंट नाइन वो हम, अ, सेवन पॉइंट नाइन सॉरी, तो वो हमने यहाँ पर फिनिश कर ली है। आई होप इसको आपके इसको जो फार्मूलाज है वो सारे समझ में आ गए होंगे। एक ही फार्मूला है वैसे तो, लेकिन उसका डेरिवेशन भी आपको समझ में आ गया होगा, खाली रट्टा नहीं मारना है, उसका डेरिवेशन भी आपको पता चल गया। तो इन केस आप भूल भी जाते हो तो आप डायरेक्टली इन, इन क्वेश्चंस को वैसे भी कर सकते हो Integration by Parts वाले मेथड से भी। तो आज की इस वीडियो में इतना ही करते हैं, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं जल्दी। Thanks to all of you.